थिसलूनिकियों के नाम पॉलुस प्रेरित की पहली पत्री अध्याए एक पॉलुस और सिल्वानुस और तिमूथियोस की ओर से थिसलूनिकियों की कलीसिया के नाम जो परमेश्वर पिता और प्रभू यिशु मसी में है अनुक रहे और शान्ती तुम्हें मिलती रहे हम अपनी प्रार्थनाओं में तुम्हें स्मरन करते और सदा तुम सब के विशे में परमेश्वर का धन्यवात करते हैं और अपने परमेश्वर और पिता के सामने तुम्हारे विश्वास के काम और प्रेम का परीश्रम और हमारे प्रभु यिशु मसीह में आशा की धीरता को लगातार स्मरण करते हैं हे भाईयो परमेश्वर के प्रिय लोगों हम जानते हैं कि तुम चुने हुए हो क्योंकि हमारा सुसमाचार तुम्हारे पास न केवल वचन मात्रही में वरन सामर्थ और पवित्र आत्मा और बड़े निश्चे के साथ पहुँचा है जैसा तुम जानते हो कि हम तुम्हारे लिए तुम में कैसे बन गए थे और तुम बड़े क्लेश में पवित्र आत्मा के आनंद के साथ वचन को मानकर हमारी और प्रभु की सी चाल चलने लगे यहां तक के मकी दुनिया और अखिया के सब विश्वासियों के लिए तुम आदर्श बने क्योंकि तुम्हारे यहां से न केवल मकी दुनिया और अखिया में प्रभु का वचन सुनाया गया पर तुम्हारे विश्वास की जो परमेश्वर पर है हर जगह ऐसी चर्चा फैल गई है कि हमें कहने की आवश्यक्ता ही नहीं क्योंकि वो आप ही हमारे विशे में बताते हैं कि तुम्हारे पास हमारा आना कैसे हुआ और तुम क्यों कर मूर्तों से परमेश्वर की और फिरे ताकि जीवते और सच्चे परमेश्वर की सेवा करो और उसके पुत्र के स्वर्ग पर से आने की बाट जोते रहो जिसे उसने मरे हुऊं में से जिलाया अर्थात यीशु की, जो हमें आने वाले प्रकोप से बचाता है अध्याई दो हे भाईयों, तुम आप ही जानते हो कि हमारा तुम्हारे पास आना वेर्थ ना हुआ वरन, तुम आप ही जानते हो कि पहले पहल फिलिप्पी में दो खुठाने और उपद्रफ सहने पर भी हमारे परमेश्वर ने हमें ऐसा ही आप दिया कि हम परमेश्वर का सू समाचार भारी विरोधों के होते हुए भी तुम्हें सुनाएं क्योंकि हमारे उप्तेश ना भ्रम से है और ना अशुधता से और ना छल के साथ है पर जैसा परमेश्वर ने हमें योग्य ठहराकर सू समाचार सोंपा हुआ वैसा ही वरणन करते हैं और इसमें मनुश्यों को नहीं परंतू परमेश्वर को जो हमारे मनों को चाचता है प्रसन करते हैं क्योंकि तुम जानते हो कि हम न तो कभी ललो पत्तों की बातें किया करते थे और न लोब के लिए भाना करते थे पर मिश्वरगवा है और यद्यपि हम मसीх के प्रेरित होने के कारण तुम पर बोज डाल सकते थे तो भी हम मनुश्यों से आदर नहीं चाहते थे और न तुम से, न और किसी से परंट जिस तरह माता अपने बालकों का पालन पोशन करती है वैसे ही हमने भी तुम्हारे बीछ में रहकर कोमलता दिखाई है और वैसे ही हम तुम्हारी लालसा करते हुए न केवल परमेश्वर का सोसमाचार पर अपना अपना प्राण भी तुम्हें देने को तयार थी इसलिए कि तुम हमारे प्यारे हो गए थे क्योंकि हे भाईयों तुम हमारे परिश्रम और कष्ट को स्मरन रखते हो कि हमने इसलिए रात दिन कान धंदा करते हुए तुम में परमेश्वर का सूसमाचार प्रचार किया कि तुम में से किसी पर भारना हो तुम आप ही गवाह हो और परमेश्वर भी कि तुम्हारे बीच में जो विश्वास रखते हो हम कैसी पवित्रता और धार्मिक्ता और निर्दोशता से रहें जैसे तुम जानते हो, कि जैसा पिता अपने वालकों के साथ परताओ करता है, वैसे ही हम तुम में से हर एक को भी उप्तेश करते और शान्ति देते और समझाते थे, कि तुम्हारा चालचलन पर्मेश्वर के योग्य हो, चो तुम्हें अपने राच्य और महिमा में बुलाता इसलिए हम भी परमेश्वर का धन्यवाद निरंतर करते हैं कि जब हमारे द्वारा परमेश्वर के सुसमाचार का वचन तुम्हारे पास पहुचा तो तुमने उसे मनुश्यों का नहीं परन्तु परमेश्वर का वचन समझ कर और सचमुच ये ऐसा ही है ग्रहन किया और वो त तुम्हे भाईयों परमेश्वर के उन कलीसियाओं की सिचाल चलने लगे जो यहूदिया में मसीही यिशु में है क्योंकि तुमने भी अपने लोगों से वैसा ही दुख पाया जैसा उन्होंने यहूदियों से पाया था जिन्होंने प्रभु यिशु को और भविश्य वक्तवाउं को भी मार डाना और हमको सताया और परमेश्वर उनसे प्रसंद नहीं और वे सब मनुष्यों का विरोध करते हैं वे अन जातियों से उनके उध्धार के लिए बातें करने से हमें रोकते हैं कि सदा अपने पापों का नपूआ भरते रहें पर उनका भयानक प् प्रिलालसा के साथ तुम्हारा मुँ देखने के लिए और भी अधिगिया तुम किया इसलिए हमने अर्थात मुझ पॉलुस ने एक बार नहीं वरन दो बार तुम्हारे पास आना चाहा परंतु शैतान हमें रोके रहा भला हमारी आशा या आनंद या बढ़ाई का उसके आने के समय तुम ही न होगे हमारी बढ़ाई और आनंद तुम ही हूँ अध्याए तीन इसलिए जब हमसे और न रहा गया हमने ये ठहराया कि एथेंस में अकेले रह जाएं और हमने तिमुथी उसको जो मसीह के सुसमाचार में हमारा भाई और परमेश्वर का सेवक है इसलिए भेजा कि वो तुम्हें स्थेर करे और तुम्हारे विश्वास के विशे में तुम्हें समझाए कि कोई इन प्लेशों के कारण डगमगा न जाए क्योंकि तुम आप जानते हो कि हम इन ही के लिए ठहराए गए हैं क्योंकि पहले भी जब हम तुम्हारे यहां थे तो तुमसे कहा करते थे कि हमें ख्लेश उठाने पड़ेंगे और ऐसा ही हुआ है ये तुम जानते भी हो इस कारण जब मुझसे और ना रहा गया तो तुम्हारे विश्वास का हाल जानने के लिए भेजा कि कहीं ऐसा ना हूँ कि परिक्षा करने वाले ने तुम्हारी परिक्षा की हूँ और हमारा परिश्रम व्यर्थ हो गया हूँ पर अभी तिमुथी उसने जो तुम्हारे पास से आकर हमारे यहां आकर तुम्हारे विश्वास और प्रेम का सुसमाचार सुनाया और इस बाद को भी सुनाया कि तुम सदा प्रेम के साथ हमें स्मरण करते हो और हमारे देखने की लालसा रखते हो जैसा हम भी तुम्हें देखने की इसलिए है भायों हमने अपनी सारी सकेती और क्लेश में तुम्हारे विश्वास से तुम्हारे विशे में शान्ती पाई क्योंकि अब यदि तुम प्रभु में स्थिर रहो तो हम चीवित है और जैसा आनंद हमें तुहारे कारण अपने परमेश्वर के सामने है, उसके बदले तुहारे विशे में हम किस रीती से परमेश्वर का धन्यवा करें। हम रात दिन बहुत ही प्रार्थना करते रहते हैं कि तुम्हारा मुद देखें और तुम्हारे विश्वास की घटी पूरी करें। अब हमारा परमेश्वर और पिता आप ही और हमारा प्रभु यिशु तुम्हारे यहां आने के लिए हमारी अगुआई करें। और प्रभु ऐसा करे कि जैसा हम तुमसे प्रेम रखते हैं, वैसा ही तुम्हारा प्रेम भी आपस में और सब मनुष्यों के साथ बढ़े और उन्नती करता जाए। ताकि वो तुम्हारे मनों को ऐसा स्थिर करे कि जब हमारा प्रभु यिशु अपने सब पवित्र लोगों के साथ आए, तो वे हमारे परमेश्वन और पिता के सामने पवित्रता में निर्दोष्ट हैरे। अध्याय चार निदान, हे भाईयों, हम तुमसे विनिती करते हैं और तुम्हें प्रभु यिशु में समझाते हैं कि जैसे तुमने हमसे योग्य चाल चलना और परमेश्वर को प्रसन करना सीखा है, और जैसा तुम चलते भी हो, वैसे ही और भी बढ़ते जाओ, क्योंकि तुम जानते हो कि हमने प्रभु की ओर से तुम्हें कौन-कौन सी आग्या पहुँचाई, क्योंकि परमेश्वर की इच्छा ये है, कि तुम पवित्र बनो, अर्थात विहभी चार से बचे रहो, और तुम में से हर एक पवित्रता और आदर के साथ, अपने पात्र को प्राप्त करना जाने और ये काम अभिलाशा से नहीं, और ना अन्य जातियों की नाई, जो परमेश्वर को नहीं जानती, कि इस बात में कोई अपने भाई को ना ठगे और ना उस पर ताओं चलाए, क्योंकि प्रभु इन सब बातों का पल्टा लेने वाला है, जैसा कि हमने पहले तुम से कहा औ कि परमेश्वर ने हमें अशुद्ध होने के लिए नहीं, परंतु पवित्र होने के लिए बुलाया है, इस कारण जो तुछ जानता है वो मनुष्य को नहीं, परंतु परमेश्वर को तुछ जानता है, जो अपना पवित्र आत्मा तुम्हें देता है, किन्तु भाईचारे की प्रीति के विशय में ये आवश्चक नहीं कि मैं तुम्हारे पास कुछ लिखूं क्यूंकि आपस में प्रेम रखना तुमने आप ही परमेश्वर से सीखा है और सारे मकी दुनिया के सब भाईयों के साथ ऐसा करते भी हो हे भाईयों हम तुम्हें समझाते हैं कि और भी बढ़ते जाओ और जैसी हमने तुम्हें आक्या थी वैसे ही चुपचाप रहने और अपना अपना काम काज करने और अपने अपने हाथों से कमाने का प्रेत्म करो कि बाहर वालों के साथ सभ्यता से बरताओ करो और तुम्हें क किसी वस्तु की घटी ना हो। जीवित हैं और प्रभु के आने तक बचे रहेंगे तो सोय हुऊं से कभी आगे न बढ़ेंगे क्योंकि प्रभु आप ही स्वर्ग से उत्रेगा उस समय ललकार और प्रधान दूत का शब्द सुनाई देगा और परमेश्वर की तुरही फूंकी जाएगी और जो मसीह में मरे हैं वे पहले जी उठेंगे तब हम जो जीवित और बचे रहेंगे उनके साथ बादलों पर उठा लिये जाएंगे कि हवा में प्रभु से मिलें और इस रीति से हम सदा प्रभु के साथ रहेंगे सो इन बातों से एक दूसरे को शांती दिया करो अध्याए पांच परहे भाईयों इसका प्रियोजन नहीं कि समयों और कालों के विशे में तुम्हारे पास कुछ लिखा जाए क्योंकि तुम आप ठीक जानते हो कि जैसा रात को चोराता है वैसा ही प्रभु का दिन आने वाला है जब लोग कहते होंगे कि कुशल है और कुछ भै नहीं तो उन पर एक आएक विनाशा पड़ेगा जिस प्रकार गर्भवती पर पीड़ा और वे किसी रीती से ना बचेंगे पर हे भाईयों तुम तो अंधकार में नहीं हो कि वो दिन तुम पर चोर की नाई आ पड़े क्योंकि तुम सब जोती की संतान और दिन की संतान हो हम ना रात के हैं ना अंधकार के हैं इसलिए हम औरों की नाई सोते न रहें पर जागते और सावधान रहें क्योंकि जो सोते हैं वे रात ही को सोते हैं और जो मतवाले होते हैं वे रात ही को मतवाले होते हैं पर हम जो दिन के हैं विश्वास और प्रेम की जिलम पहन कर और उधार की आशा कटो पहन कर साफ़धान रहें, क्योंकि परमेश्वर ने हमें क्रोथ के लिए नहीं, परन तो इसलिए ठहराया है कि हम अपने प्रभू यिशू मसीह के द्वारा उधार प्राग करें, वो हमारे के लिए इस कारण मरा, कि हम चाहे चातते हूं, चाहे सोते हूं, सब मिलकर उसी के साथ जियें, इस कारण एक दूसरे को शान्ती दो, और एक दूसरे की उन्नती के कारण बनो, निदान, तुम ऐसा करते भी हूं और हे भाईयों, हम तुम से विनती करते हैं, कि जो तुम में परिश्रम करते हैं, और प्रभु में तुम्हारे अगुए हैं, और तुम्हें शिक्षा देते हैं, उन्हें मानो, और उनके काम के कारण प्रेम के साथ उनको बहुत ही आदर के योग्य समझाओ, आपस में मेल म लाप से रहो और है भाईयों हम तुम्हें समझाते हैं कि जो ठीक चाल नहीं चलते उनको समझाओ कायरों को डाढ़स्तों निर्बलों को संभालों सब की ओर सहनशीलता दिखाओ सावधान कोई किसी से बुराई के बदले बुराई ना करे पर सदा भलाई करने पर तत्पर हो आपस में और सबसे भलाई ही की चेश्टा करों सदा आनन्दित रहो निरंतर प्रार्थना में लगे रहो हर बात में धन्यवात करों क्योंकि तुम्हारे लिए मसीही येश्व में परमेश्वर की यही इच्छा है आत्मा को ना बुझाओ भविश्य द्वानियों को तुछ ना जानू सब बातों को पर्खो जो अच्छी है उसे पकले रहो सब प्रकार की बुराई से बचे रहो शान्ती का परमेश्वर आप ही तुम्हें पूरी रीती से पवित्र करें और तुम्हारी आत्मा और प्राण और देह हमारे प्रभु यीश्व मसीह के आने तक पूरे पूरे और निर्दोश सुरक्षित रहें तुम्हारा बुलाने वाला सच्चा है और वो ऐसा ही करेगा देता हूं कि ये पत्री सब भाईयों को बढ़ कर सुनाई चाहे हमारे प्रभु यीश्व मसीह का अनुक्रह तुम पर होता रहे